भारत हस्त शिल्प का सर्वोत्त कृष्ट केंद्र माना जाता है। वर्तमान समय में रोजगार उत्पादन और निर्याद में हस्तशिल्प का काफी योगदान रहा है सरकार द्वारा हस्तशिल्प कारीगरों और भुनकरों को पहचान कार्ड जारी किया जाता है इस कार्ड के माध्यम से हस्त शिल्फ कारिगर और बुनकर किसी भी क्रेडिट, बीमा, इत्यादी जैसे विभिन सरकारी सहायता एवं योजनाओं का लाब उठा सकता है आईए जानते हैं अपना पहचान कार्ड कैसे बनाएं पहचान कार्ड का आविदन करने हे तू आप सर्व प्रथम वस्तर मंत्राले की आधिकारिक वेबसाइट www.handicrafts.nic.in पर जाएं यहां आपको विभिन मेनू और स्क्रीन दिखाई देंगी आपको Home Page वरस्तित Apply Online या Artisan Desk पर क्लिक करना है Artisan Desk या Apply Online पर क्लिक करने पर आपके सामने एक स्क्रीन आएगी यहां Registration for पहचान ID Card पर क्लिक करें Registration for पहचान ID Card पर क्लिक करते ही नई स्क्रीन आपके सामने आएगी यहां आपको पहचान ID Card फॉर्म और Print ID Card विकल्प मिलेंगे अगर आपके पास पहले से ही पहचान कार्ड है और आप उसकी प्रिंट निकलना चाहते हो तो आपको Print ID Card विकल्प क्लिक करना है अगर आप नए पहचान के लिए आविदन कर रहे हैं तो पहचान ID Card फॉर्म विकल्प पर क्लिक करें पहचान ID Card फॉर्म पर क्लिक करने पर Registration फॉर्म खुलेगा पहचान ID Card फॉर्म को ध्यान से पढ़ें और दिये अनिवार्य जानकारी को भरें साथ ही में आवश्यक दस्तावेज अपलोड करें अब आखिर में दिये गए सब्मिट बटन का चैन करें और उनलाइन भरे हुए फॉर्म को जमा करें प्रिंट निकालें और इसे निकटता मुख्याले या क्षेत्रिय कार्याले में जमा करवाएं पहचान कार्ड के लिए आवश्यक दस्तावेज अधार कार्ड वोटर कार्ड राशन कार्ड बैंक पास्पुक की फोटो कॉपी पास्पोर्ट फोटो कॉपी हस्ताक्षर सत्यापन के लिए शपत पत्र पहचान कार्ड के फायदे कार्ड धारक को व्यापार उद्योग के लिए 10 लाग तक की आर्थिक सहायता कार्ड धारक के दो बच्चों को उच्छ शिक्षा का प्रावधान कार्ड धारक को जीवन भीमा योजना के तहट सीधा लाग बिना गारंटियर के 2 लाग तक का मुद्रा रिण उपलब यूवा कॉशल ट्रेनिंग योजना का लाग सरकार से उपलब स्थानिक और व्यदेशी कंपनियों द्वारा आमंत्रित रोजगार का अवसर उद्योग मेलों में सबसीडी स्टॉल उपलब ग्रोइंग टेक्स्टाइल एंपावर टेक्स्टाइल स्टेंदेन टेक्स्टाइल सोचन्य वस्त्र मंत्राले भारत सरकार